इस सोलर सिस्टम के ऊपर आप अपना एक डेढ़ टन का इन्वर्टर एसी समेत पूरे घर का लोड, जिसमें पानी वाला पंप, पंखे, लाइटें, इस्त्री सब कुछ बिल्कुल फ्री चला सकते हैं और बिजली का बिल आपका सिफर आने वाला है। इस सोलर सिस्टम में आप कम से कम कितने सोलर पैनल लगा सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा कितने लगा सकते हैं, इन्वर्टर आपको कौन सा लगाना चाहिए और मुकम्मल खर्चा आपको कितना आने वाला है। इस सोलर सिस्टम को लगाने के साथ आपका माहाना बिजली का बिल कितना कम हो सकता है, सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूं। काइंडली इस वीडियो को कंप्लीट लाजमी देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप? मेरा नाम उस्मान है और आप देख रहे हैं U Electric YouTube channel and Facebook page. गर्मियां आ चुकी हैं तो आप में से बहुत सारे भाइयों ने कहा, उस्मान भाई कोई ऐसा सोलर बताएं कि जिसके अंदर इन्वर्टर भी अच्छे वाला हो, बगैर बैटरी चलने वाला हो, अगर लगानी भी पड़े तो कम से कम बैटरीज लगानी पड़े, उसी के साथ साथ उसके साथ हमने ज्यादा सोलर पैनल लगाने तो ज्यादा भी लगा सकें, कम लगाना चाहें तो कम भी लगा सकें और उसके ऊपर हम अपनी मर्जी से अपना डेढ़ टन का इन्वर्टर एसी चला सकें, वाटर पंप चला सकें, अपने इस्त्री, ओवन, लाइटें, पंखे सब कुछ सारा दिन बिल्कुल फ्री चलाएं और हमने वापडा को भी इलेक्ट्रिसिटी सेल करनी है। तो आज की इस वीडियो में आपको ziewnic के diamond series 4.5 kilowatt PV 6500 के साथ मुकम्मल सोलर सिस्टम की तफसील बताने वाला हूं, जिसमें कि आप कम से कम कितने सोलर पैनल लगा सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा कितने लगा सकते हैं, वापडा को ये Solar Hybrid Inverter कितने यूनिट एक्सपोर्ट कर सकता है, यानी कि कितनी आप बिजली माहाना सेल कर सकते हैं और आप माहाना कितने यूनिट की बचत हासिल कर सकते हैं। इस पूरे सिस्टम को लगाने के साथ कितना खर्चा आने वाला है, ये एक सोलर सिस्टम हमने इंस्टॉल किया है, इसकी मुकम्मल तफसील आपके सामने रख देता हूं कि भाई इनको कितना खर्चा आया है। तो इस वीडियो को आपने कंप्लीट लाजमी देखना है ताकि आपको मुकम्मल सिस्टम के बारे में मुकम्मल तफसील मिल सके। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे हमेशा की तरह गुजारिश है कि चैनल पर नया सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल notification आइकन को लाजमी प्रेस कर लिया करें ताकि जब भी सोलर के रिलेटेड न्यू वीडियो आए उसका notification आपको बर वक्त मिल जाए। तो प्यारे दोस्तों, इस सोलर सिस्टम के ऊपर हमने ziewnic का डायमंड सीरीज में पीवी पैंसठ सौ जो कि 4.5 kVA का है वो वाला Solar Hybrid Inverter लगाया है। तो सबसे पहले हम इस इन्वर्टर की स्पेसिफिकेशन के ऊपर बात कर लेते हैं ताकि आपको मुकम्मल तफसील के साथ पता चल जाए कि भाई इन्वर्टर के अंदर क्या चीज मौजूद है। इस इन्वर्टर के रिलेटेड अनबॉक्सिंग वीडियो पहले मैं अपलोड कर चुका हूं, अगर आप वो देखना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जाकर आप वो देख सकते हैं। लेकिन यहां पर मैं आपको चंद खसूसियात इसकी बता देता हूँ, चंद स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ। सबसे पहले तो भाई एक सिंगल फेज का 4.5 kVA का Solar Hybrid Inverter है जिसके साथ आप नेट मीटरिंग करके वापडा को ग्रिड फिटिंग कर सकते हैं, यानी कि ग्रीन मीटर लगा सकते हैं। 220 वोल्ट एसी के ऊपर ऑपरेट करने वाला ये Solar Hybrid Inverter आपको मैक्सिमम आउटपुट करंट 20 एम्पेयर देने वाला है। मैक्सिमम सर्ज पावर ये वाट तक की बर्दाश्त कर सकता है। यानी कि अगर आपका कोई ऐसा लोड जो कि चंद मिली सेकंड के लिए 9000 वाट तक ले रहा होता है, ये उसको भी चलाने की सलाहियत रखता है। जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूं कि 24 वोल्ट के बैटरी सेटअप के ऊपर ऑपरेट करता है, बगैर बैटरी भी काम करता है। लेकिन अगर आपने हैवी लोड चलाना है, जैसे वाटर पंप वगैरह चलाना है, तो उसके लिए बैटरीज लाजमी होती हैं। 12-12 वोल्ट की दो बैटरीज लगा सकते हैं, नहीं तो आप 24 वोल्ट की एक ही लिथियम आयन बैटरी भी लगा सकते हैं। ये लिथियम बैटरी के साथ भी कम्युनिकेशन करने की सलाहियत रखता है। सोलर सेक्शन की बात कर ले तो भाई इसके अंदर पैंसठ सौ वाट तक का एमपीपीटी सोलर चार्ज कंट्रोलर लगाया गया है, जिसके ऊपर आप मैक्सिमम चाहे तो पैंसठ सौ वाट तक के भी सोलर पैनल लगा सकते हैं। यानी कि आप अपने 575 या 80 वाट की या 600 वाट के तकरीबन आप 9 सोलर पैनल लगा लें, 10 सोलर पैनल लगा लें। वैसे बेहतर ये है कि आप 9 सोलर पैनल लगाएं। अगर आप साढ़े छह सौ वाट के सोलर पैनल लगाना चाहते हैं तो आप 10 सोलर पैनल्स लगा सकते हैं, उससे आपके पैंसठ सौ वाट पूरे हो जाएंगे। लेकिन आउटपुट पे ये आपको 4.5 kVA का ही लोड देने वाला है, इससे ज्यादा नहीं। पैंसठ सौ वाट तक के सोलर पैनल लगाने का फायदा ये है कि सुबह जल्द से जल्द आपका solar inverter सोलर के ऊपर आपके लोड को चला सकता है और शाम को काफी देर तक आपका लोड सोलर के ऊपर चलने वाला है, क्योंकि जितने ज्यादा पैनल्स होंगे जाहिर बात है उतनी ही पावर आपको मिलने वाली है। लेकिन पीक टाइम में आपको 4.5 kVA तक की ये पावर देने वाला है। इस Solar Hybrid Inverter की मैक्सिमम एमपीपीटी वोल्टेज रेंज 90 वोल्ट से स्टार्ट होती है, 450 वोल्ट तक जाती है। मतलब ये कि आप 550 या 575 या 600 वाट के मिनिमम तकरीबन 3 सोलर पैनल लगा सकते हैं। 3 सोलर पैनल के साथ भी आपने इस Solar Hybrid Inverter को स्टार्ट करवा के अपने लोड को सोलर के ऊपर चला सकते हैं। और मैक्सिमम आप 9 सोलर पैनल लगा लें, 10 सोलर पैनल लगा लें, ये आपकी मर्जी है। बेहतर ये कि आप 575, 580 एन टाइप के जितने भी सोलर पैनल्स आए हैं उनको आप तकरीबन 9 सोलर पैनल लगाएं। ये जो प्रोजेक्ट आपके सामने है इसके अंदर 9 सोलर पैनल लगाए गए हैं जिनको 575 वाट के जो कि एन टाइप बायफेशियल हैं। अच्छा, बात कर ली जाए कि ये जो सोलर प्रोजेक्ट है इसका कितना खर्चा आ गया और कौन-कौन सा लोड इसके ऊपर चलाया जा सकता है। जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूं कि इस प्रोजेक्ट के ऊपर हमने मैक्सिमम 9 सोलर पैनल लगाए हैं जिनको के 575 वाट एन टाइप बायफेशियल जो कि मैक्सिमम 490 या 495 वाट दे रहे हैं, जिसको मैंने एमपीपीटी सोलर पैनल मल्टीमीटर के जरिए चेक किया है। इसका मतलब ये हुआ ये 9 सोलर पैनल हैं, मैक्सिमम इस प्रोजेक्ट में हमें जो पीक पावर मिलने वाली है वो तकरीबन कोई 4400 वाट के नियर अबाउट होने वाली है। अब ये जो पावर है हमें पीक टाइम में मिलेगी। अगर अब यहाँ पर 6500 वाट तक के सोलर पैनल लगाए होते तो ये जो पावर है हमें तकरीबन कोई 10 या 11 बजे के नियर अबाउट में मिल रही होती। 12 बजे तो जाहिर बात है पीक टाइम में ये 4.5 kVA ही देने वाला, इससे ज्यादा तो पावर आपको नहीं देगा। और उसी के साथ साथ जब 2 या 3 बजेंगे तब भी आपको मैक्सिमम 4.5 kVA पावर ही मिल रही होती। लेकिन जाहिर बात है तकरीबन लोड के नियर अबाउट ही कैपेसिटी के सोलर पैनल लगे हैं, तो पीक और ऑफ पीक पावर में फर्क होगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्वर्टर हमारा ziewnic का डायमंड सीरीज पीवी पैंसठ सौ लगा हुआ है जो कि 4.5 kVA का है और इसके साथ हमने दो बैटरीज लगाई हैं फिनिक्स की जो टी एक्स अठारह सौ यानी कि एक सौ पचासी एम्पेयर आवर की हैं, वो लगी हुई हैं। जाहिर बात है यहाँ पर जिन भाई के हमने ये सोलर सिस्टम इंस्टॉल किया है उन्होंने अपना वाटर पंप भी चलाना है, जो उनकी फ्रिज वगैरह है वो इन्वर्टर नहीं है, नॉन इन्वर्टर है, जिसकी वजह से उन्हें लाजमन यहाँ पर बैटरीज लगाना पड़ी, नहीं तो विदाउट बैटरी भी ये सोलर सिस्टम वर्क कर लेता है, ऐसा कोई मसला नहीं है। अब लोड की बात कर लें तो भाई ये जो जिनके लगाया है सोलर सिस्टम वो इसके ऊपर अपना डेढ़ टन का इन्वर्टर एसी चला रहे हैं, वाटर पंप चला रहे हैं जो कि तकरीबन कोई डेढ़ से दो एचपी का है। उसी के साथ साथ अपनी एक अदद फ्रिज चला रहे हैं जो कि नॉन इन्वर्टर है, सादा फ्रिज है। पंखे यहाँ पर ये चला रहे हैं तकरीबन कोई पाँच से छह पंखे इनका पूरा दिन में चलने हैं। और उसी के साथ साथ इनकी लाइटें हैं, ओवन है, इस्त्री है, वॉशिंग मशीन है, ये सारा लोड इसके ऊपर इजीली सारा दिन चला रहे हैं और इनका बिजली का जो खर्चा है वो बिल्कुल सिफर है दिन के टाइम में। यूनिट्स की बात कर लें तो महाना ये सोलर सिस्टम हमें 540 यूनिट देने वाला है। और अगर हम इसके मुकम्मल खर्चे की बात कर लें तो यहाँ पर हमने जिनको के 575 watt N type bifacial solar panel लगाए हैं, जो कि ये जिस तरह में प्रोजेक्ट इंस्टॉल किया तकरीबन कोई पचपन रुपए पर वाट में मिले थे। तो एक सोलर पैनल इकतीस हजार छह सौ पच्चीस रुपए का बना है, तो नौ सोलर पैनल तकरीबन कोई दो लाख चौरासी हजार छह सौ पच्चीस के बने हैं। तकरीबन कोई पांच स्टैंड लगे हैं, एक स्टैंड तकरीबन कोई पांच हजार रुपए का है, पांच तो पच्चीस हजार के पांच स्टैंड हो गए। और उसी के साथ साथ यहाँ पर जो इन्वर्टर है जो ziewnic का डायमंड पीवी पैंसठ सौ है, उसकी जो कीमत है तकरीबन कोई डेढ़ लाख के नियर अबाउट है। तो आपको डेढ़ लाख का ये Solar Hybrid Inverter मिल जाएगा। और डेढ़ लाख अगर हम काउंट करें इसमें तो तकरीबन कोई ये जो बन जाते हैं हमारे चार लाख उनसठ हजार छह सौ पच्चीस। और बाकी इनकी दो बैटरीज हैं, एक लाख छह हजार रुपए की दो बैटरीज आई हैं, तो एक लाख छह हजार अब अगर हम इसे ऐड करें तो तकरीबन ये कोई हमारे पांच लाख पैंसठ हजार छह सौ पच्चीस रुपए बन जाते हैं। और अगर इसमें बाकी खर्चा जिसमें कि हमारे इंस्टॉलेशन है और वायरिंग का खर्चा है वो तकरीबन हम इसमें साठ से सत्तर हजार के नियर अबाउट ऐड कर लें तो टोटल खर्चा तकरीबन कोई साढ़े छह लाख रुपए के नियर अबाउट पड़ जाता है। तो ये है टोटल सिस्टम मुकम्मल कॉस्ट जो कि मैंने आपके सामने रख दी है। अगर आप भी ये वाला सोलर सिस्टम इंस्टॉल करना चाहते हैं, पैनल्स को कम या ज्यादा करके आपकी ये जो कॉस्ट है वो कम या ज्यादा हो सकती है। और मजीद अगर आपकी जो सोलर वायर का खर्चा है वो आपकी डिस्टेंस के मुताबिक कम या ज्यादा हो सकता है। और उसी तरह अगर आपने एलिवेटेड स्ट्रक्चर इंस्टॉल करना है, यानी कि सोलर पैनल्स को उठाकर लगाना है, तो जिसमें एक ही मुकम्मल स्टैंड बन जाता है, उसके ऊपर आपके सारे सोलर पैनल्स लग जाते हैं। यहाँ पर जो स्टैंड यूज़ किए गए हैं वो एल टू के हैं, लेकिन अगर आप एलिवेटेड लगाते हैं उठाकर तो उसका खर्चा भी मजीद इसमें ऐड हो सकता है। तो जैसा आप सोलर सिस्टम इंस्टॉल करवाएंगे वैसी आपको कॉस्ट आने वाली है। तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको Ziewnic के डायमंड सीरीज पीवी पैंसठ सौ के मुकम्मल प्रोजेक्ट की तफसील आपके सामने रख दी है। कौन सा लोड आप चला सकते हैं वो भी तफसील आपके सामने है। और अगर आप ये सोलर सिस्टम इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आज ही आप ये सोलर सिस्टम इंस्टॉल करवा लें। बेहतरीन solar inverter है, बेहतरीन सोलर पैनल्स हैं और जितना आप लोड चला सकते हैं वो भी आपके सामने मैंने रख दिया। अगर आप मिनिमम तीन सोलर पैनल इसके साथ लगा लेते हैं तो आप अपने पंखे और लाइटें और एक अदद फ्रिज जो इन्वर्टर हो वो इजीली इसके ऊपर चला सकते हैं। फ्रिज को बंद करके आप अपनी वॉशिंग मशीन को भी इजीली चला सकते हैं। तो प्यारे दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आप मजीद इस तरह सोलर के रिलेटेड वीडियोस देखना चाहते हैं तो you electric YouTube channel को लाजमी सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक नहीं किया। और वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक लाजमी कीजिएगा। मुझे दीजिए इजाजत, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।